दोहा तीन सो सुहद सुजान सुसाही बहिव बहुत कहब बड़ी खोरी आईशु देव देव अब सबै सुधारी मोरी सहरत बिना ही हैतों के हित करने माले बद्धिमान और शिरेष्ट मालीक से बहुत कहना बड़ा प्रा थे इस देव आप मुझे आग्या दिजिए आपने मेरी सवी बात सुधार दी प्रभू पादपद्मू प्राग दोहाई सत्य सक्रित सुख सीव सुहाई सोकरी कहूं आप पने की रूची जागत सोवत सपने की प्रभू आपके चरनकमलों की रज जो सत्य पुन्य और सुख की मुहामनी सीमा अवधी है उसकी दोहाई करके मैं आप अपने हिर्दे के जागते सोते और सपन में ही बनी रहने वाली रूची कहता हूं अथात अपने इच्छा कहता हूं सहजस नही स्वामी सेवकाई स्वारत चल फल चारी भी हाई आग्या समना सो साहिब सेवा सो परसादो जन पावी दीवा वहर उची है कपट स्वारत और धरम अर्थ काम और मौक्ष चारा फलो को चोड़ करके सभाविक प्रेम से स्वामी की सिवा करना और आग्या पालन के समान श्रिष्ट स्वामी की और कोई सिवा नहीं है ही देव अब वही आग्यार उपरशाद सिवा को मिल जाए आस कही प्रेम विवस भैठारी पुलक स्रीर विलोचन भारी प्रभुपाद कमल गहे अकुलाई समौ सनेहू ना सो कहीं जाए भारत जी ऐसा कह करके प्रेम के बहुती वश्योगे शीर पुलकिता उठा नेत्रों में प्रेम अश्रों का जल भाराया अकुलाकर अर्थात व्याकुल होकर की उन्हेंने प्रभु शीर रामचंदर जी के चरन कमल पकड़ लिए उसस समे को और सने को कहा नहीं जा सकता क्रिपा सिंदू सनमानी सुबानी बिठाए समीप गही पानी भरत बिने सुनि देखो सुभाव सिथिल सने सभार गुराव कि पास इंदू शीर रामचंदर जी ने सुन दरवानी से भरत जी का सम्मान करके हाथ पकड़ करके उनको अपने पास भिठा लिया भरत जी की विंतिज सुन करके और उनका सभाव देख करके सारी समा और शीर गुनाची सने से शिथिल होगी रखू रावू सिथल सनेहू सादो समाज मुनी मिठिला धनी मानमहू सराहत भरत भायप भक्ती की महिमा घनी भरतही परसंसत विबुत बरसत समन मानस मलिन से तुल्ची विकल सब लोग सुनी सक्चे निस आगम नलिन से शीर गुनाची सादों का समाज मुनी विशिष्ची और मित्ला पति जनक जी सने से शिथिल होगी सब मन के मन मन ही मन भरत जी के भायपन और उनकी भक्ती की अतिशे महिमा को सराहने लगी देवता मलिन मन से भरत जी की परसंचा करते हुए उन पर फोल बरसाने लगी तुलसी दाची कहते हैं सब लोग भरत जी का भाशन सुन करके व्याकल होगी और ऐसे सकचागे जैसे रात्री के आगमन से कमल देखी दुखारी दिन दहू समाज ना नारी सब मगवा महा मलीन मूई मारी मंगल चहत दोनों सभाओं के सभी नर नारीयों को दीन और दुखी देख करके महा मलीन मन इंद्र मरे हुए को मार करके अपना मंगल चाता है कपट कुचाली सीमसुर राजू पर अकाज प्रिय आपन काजू काक समान पाकरी पूरी ती छली मलिन कतहुना परती ती देवराजिंद्र कपट और कुचाल की सीमा है उसे प्राई हनी और अपना लाव ही प्रिय है इंद्र की रिती कववे के समान है में चली और मलिन मन है उसका कहीं किसी पर विश्वाश नहीं प्रथम कुमत करी कप्टू संकेला सो उचाटू सब के सिर मिला सुरमाया सब लोग भी मोहे राम प्रेम अदिस्य ना विचो ही पहले तो बुरा विचार करके कपट को बटोरा अनेक परकार के कपट के जाल सजाए उसके साथ सजाए फिर वहक कपट जनित उचाट सब के सिर पर डाल दिया फिर दे माया से सब लोगों को विशेश रूप से मोहित कर दिया किन्तु शिरी राम चंदर जी के प्रेम से उनका अध्यनत विचो नहीं हुआ अर्थात उनका शिर राम जी के प्रती प्रेम कुछ तो बना ही रहा भे उचाट बस मन थिर नाही चन बन रुची चन सदन सुहाही दुविध मनोगती प्रजा दुखारी सरित सिंदो संगम जनुबारी भे और उचाट के वाश किसी का मन स्थेद नहीं शन में उनकी वन में रहने की इच्छा होती है और शन में उन्हें घर अच्छे लगने लगते हैं मन की इस परकार की दुविधा मई स्थेती से प्रजा दुखी होगी मानो नदी और समुद्र के संगम का जल शुद हो रहा जैसे नदी और समुद्र के संगम का जल स्थेद नहीं रहता कभी इधर आता है कभी उधर जाता है उसी परकार की दुखा प्रजा के मन की होगी है दो चित कहूं परि तो सोना लहीं एक एक सन मरमूना कहीं लखी ही या हासी कह किरिपानू ने धाना सरससान मघवान जुबानू चित दो तरफा हो जाने से वे कहीं संतोश नहीं पाते और एक दूसरे से अपना मरम्मे नहीं कहते किरिपान इधान शिरी राम चंदर जी ये दशादे करके हिद्दे में हस करके कहने लगे कुट्ता इंद्र और नावियुवा कामी पुरुश एक सरीखे एक ही सभाव के हैं पानी नहीं अव्याकरन के उनसाद शन योवन और मघवन शब्दों के रूबी एक सरीखे होती है बर्तो जनको मुनी जन सचिव सादो सचेत बिहाई लागी दे माया सब ही जथा जगु जन पाई भरत जी चनक जी मुनी जन मंत्री और ग्यानी सादो संतों को छोड़ करके अन्य सभी पर जिस मनुश्य की जिस योग्य जिस परकती और जिस थिती का पाया उस पर वैजे ही दे मया लगी क्रिपा सिंधू लखी लोग दुखारे निज सने सुर्पती चल भारे सभाराव गुर मही सुर मंत्री भरत भक्ती सब के मती जन्त्री क्रिपा सिंधू शीर रामचिंदर जी ने लोगों को अपने सने और देवराज इंद्र के भारी चल से दुखी देखा सवा राजा जनक गुरू ब्रामन और मंत्री आदि सभी की बुद्धी को भरत जी की भक्ती ने कील दिया रामही चित्वत चित्र लिखे से सकुचत बोलत बचन विखे से भारत प्रिती निती बिने बढ़ाई सुनत सुखद बरनत कठिनाई साब लोग चित्र लिखे से शीर रामचिंदर जी क्यों देख रहे हैं सक चाते हुए सिखाए हुए से बचन बोलते हैं भरजी की प्रिती नम्मर्ता विने और भड़ाई सुनने में सुख देने वाली है पर उसके वर्लन करने में कठिनता है जासु बिलो की भक्ती लव लेशू प्रेम मगन मुनि गन मिठ लेशू महिमा तासू कहे किमी तुल्ची भक्ती सुभाई सुमती हे अहुल्ची जिसकी भक्ती का लव लेश देख करके मुनि गन और मिठ लेशू जनकी प्रेम में मगन होगे उन भरजी की महिमा तुल्ची दास कैसे कहे उनके भक्ती और सुन्दर भाव से हिर्दे में सबुधी हुलस रही है अर्थाद विक सी तोरी है आपू छोटी महिमा बड़ी जानी कभी कुल कानी मानी सकुचानी कहीं न सकती कुन रूचिय धिकाई मति गति बाल बचन की नाई प्रंतो वह बुध्धी अपने को छोटी और भरजी की महिमा को बड़ी जान करके कभी परंप्रा की मर्यादा को मान करके सकुचा आगी उसका वदन करने का साहस नहीं कर सकी उसकी गुनों में रूचिय तो वहुत है पर उन्हें कह नहीं सकती बुध्धी की गति बालक के वचनों की तरह होगी वै कुन ठीत होगी भरत बिमल जसु बिमल बिधु सुमती चकोर को मारी उदी त बिमल जन हिर्दे नव एक तक रही निहारी गारजी का निर्मल याश निर्मल चंद्रमा है और कभी की सबधी चकोरी है जब भक्तों के हिद्धे रुपी निर्मल आकाश में उस चंद्रमा को उदे देख करके उसकी और टक्त की लगाई देखती ही रहेगी तब उसका वर्ण कोन करे भरत सु भाउना सुगम निगमहू लगो मती चापलता कभी चमहू कहोत सुनत सती भाउ भरत को सियर राम पद होई नरत को भारत जी के सभाव का वर्ण वेदों के लिए भी सुगम नहीं है अदैम मेरी तुछ बुद्धी की चंजलता को कभी लोग श्यमा करे भारत जी के सभाव को कहते सुनते कौन मनुश्य श्यरी सीता राम जी के चर्णों में अंडक्त नहीं हो जाएगा बारत जी का समरंग करने से जिसको शीर राम जी का प्रेम सुलब नहीं हुआ उसके समान अभागा और कौन होगा जालू और सुजान श्रीहरी जी के सभी की दशा देख करके और भारत जी के हिर्दे की स्थिति जान करके धरम दुरिञ धीर नागर सत्यसने सील सुख सागर देशों कालों लखी समू समाजों नीती पृती पालकरग राजों धरम धंदर धीर निती में चतौर सत्य सने शील और सुख के समुद्र निती और प्रिती के पालन करने माले शीर गुनाची देश काल अवसर और समाज को देख करके बोले बचन बानी सर बसू से हित परिणाम सुनत ससी रसु से तात भरत तुम भरत धरीना लोक बेद विद प्रेम पर बीना ऐसे बचन बोले जो मन वानी के सर्वस ही थे परिणाम में हित कारी थे और सुनने में चंद्रमा के रस अमरत से रिके थे उन्होंने का है तात भरत तुम धरम की घुरी को धारन करने वाले हूँ लोक और वेद दोनों के जानने वाले और प्रेम में पर बीन हो करम बचन मानस बिमल तुम समान तुम तात गुर समाज लगो बंधो गुन कुसमे की में कही जात हितात करम से वचन से और मन से निर्मन तुमारे समान तुमी हो गुरु जुन के समाज में और ऐसे कुसमे में छोटे भाई के गुन किस तरह कही जा सकते हैं जन्हु तात तरने कुल लिती सत्य संध पितु किति परिती समु समाजु मुलाज गुरु जन की उडासी नहित अनहित मन की हितात तुम सुरे कुल किरिती को सत्य पर्थिग्य पिताजी की किती और प्रिती को समे समाज और कुरुजनों की लज्जा मर्यादा को तथा उरासीन मित्र और शत्तु सब के मन की बात को जानते हो तुम्हीं बीदिती सब ही कर कर्म अपन मोर परमहित धर्म मोही सब भाती भरोस तुम्हारा तदपी कहूं अवसर अंसारा तुमको सब के कर्मों कतवियों का और अपने तथा मेरे परम हिटकारी धर्म का पता है यद भी मुझे तुम्हारा सब परकार से भरोसा है तथा भी मैं समय के अंसार कुछ कहता हूँ तात तात बिनुबात हमारी केबल गुरुकुल क्रिपास संभारी नत्रु प्रजा परिजन परिवारू हम ही सहित सब होत खुवारू इतात पिता जी के बिना उनकी अनुपस्थिती में हमारी बात केबल गुरु बंच की क्रिपा नहीं संभाल रखी नहीं तो हमारे समेत प्रजा क्टुम्ब परिवार सभी बरवाद हो जाती जो बिनुआफसर अथाओं दिनेशो जग केहीं कहूं ना होई कलेशो तास उतपातो तात बिधिकीना मुनी मिथलेस राखी सबु लीना यदि बिना समय के संद्या से पूर्ज ही सुरे अस्त हो जाए तो कहो जगत में किस को कलेश नहीं होगा हितात उसी परकार का उतपात विधाता ने ये पिता की असमाइक मृत्यों किया है पर मुनी महराज ने तथा मिथलेचर ने सब को बचा लिया है राज काज सब लाज पती धर्म धर्नी धन्धाम गुर्प्रभाव पालही सब ही भल हो ही परिनाम राज का सब कारे लज्या प्रतिष्टा धर्म पृत्थी धन्ध घर इन सबी का पालन रक्षन गुर्प्रभाव समर्थ करेगा और परिनाम शुब होगा सहित समाज तुमारा हमारा घर बन गुर पर साध रखवारा मातों पितों गुर्प्र स्वामी ने देशो सकल धाम धर नी धर सेच सो गुरु जी का परशाद अंग्रे ही घर में और वन में समाज सही तुमारा और हमारा रक्षक है माता पिता गुरु और स्वामी की आग्या का पालन समस्थ धरम पी प्रिथी को धरन करने में शेश्ची के समान है सो तुम करहूं करवाहूं मोहूं तात तरनीकुल पालक हूँ साधक एक सकल सिद्धी देनी कीरती सुगती भूती में बेनी हितात तुम वही करो और मुझसे भी कराऊं और सोरे कुल के रक्षक बनो साधक के लिए ये एक ही अर्थात आग्या पालन रूपी साधन संपुरन सिद्ध्यों की देने वाली कीरती में सद्गती में और एश्यर में तरिवेनी है सो विचारी सही संक्ट भारी करहू प्रजा परिवारु सुखारी बाती विवत्ती सवही मोही भाई तुम ही अबधी भरी बड़ी कठनाई इसे विचार करके भारी संक्ट सेकर भी प्रजा और परिवार को सुखी करो है भाई मेरी विवत्ती सभी ने बांट ली है प्रंदो तुम को तो चूरा मर्स तक बड़ी कठनाई है सबसे अध्यक दुख है जानी तुम ही मृदू कहूं कठोरा कूस मेतात ना अंचित मूरा हुई कठाउं सुबंदू सहाई ओडी अही हाथ असनीह के खाई तुमको कौमल जान करके भी मैं कठोर वियोक की बात कह रहा हूँ ही तात बुरे समय में मेरे लिए ये कोई अंचित बात नहीं है कूसर में श्रेष्ट बाई ही स्यायक होते है वज्जर के अधात भी हाथ से ही रोके जाते हैं सेवक कर पदनेन से मुक्सो साइबू होई तुल्ची प्रिती की दीती सुने सुकभी सराही सुई सेवक हाथ पैर और नित्रों के समान और सामी मुक के समान होना चाहिए तुल्ची दास्चिक कहते हैं कि सेवक सामी की ऐसी प्रिती की दीती सुन करके सूकवी उसकी साराहना करते हैं सभा सकल मुनी रगुवर जानी सभा सकल सुनी रगुवर बानी प्रेम प्योधी अमे जनुसानी सिथिल समाज सने समाधी देखी दसा चुप सारद साथी शीरी रगुणाजी की वानी सुन करके जो मन प्रेम रुपी समुद्र के मन्थन से निकले हुए अमरत में सनी हुई थी सारा समाज शिथिल हो गया सब को प्रेम समाधी लग गई ये दिशा देख करके सरस्ती ने चुप साथ ले भरता ही भ्यों परम संतोशू सन मुख स्वामी विमुख दुख दोसू मुख पर सन मन मिटा बिशादू भाजन गुग ही गिरा पर साथू भरता जी को परम संतोशिवा स्वामी की समुख अनकूल होते ही उनके दुख और दोशों ने मुँ मोड लिया ये उन्हें छोड़ करके भाग की उनका मुख पर सन हो गया और मन का विशाद मिट गया मन गुंगे पर सरस्ती जी की किरपा होगी हो किनी सप्रेम परनाम बहुरी बोली पानी पंक रोह जोरी नाथ भ्यू सुकु साथ गे को लेहू लाहू जग जन्मू भाई को उन्हें फिर प्रेम पूर वक बरनाम किया और करकमलो को हाज जोर करकवे बोले हिनाथ मुझे आपके साथ जाने का सुक प्राप्त हो मुझे आपके साथ जाने का सुक प्राप्त हो गया और मैंने जगत में जन्म लेने का लाभ भी पा लिया अब किरपाल जस आईसू होई कुरोसीस धरी सादर सोई सो अवलंब देव मोही दें अवधी पारू पामो जेहि सेंग ही किरपालो अब जैसी आग्या हो उसी को मैं सिर पर धर करके आतर पुरक करूँ प्रंतो देव आप मुझे वह अवलंब बन कोई सहारा देव जिसकी सिवा करके मैं अवधी का पार पर जाओं अवधी को बिता दो देव देव अविशेक हित गुरू अनु सास नु पाईं आनेउ सब तीरत से लीलो तेहीं कहें काहर जाएं ही देव सामी आपके अविशेक के लिए गुरू जी की आग्या पाकर मैं सब तीथों का जल लेता आया हूँ उसके लिए क्या ग्या होती है मेरे मन में एक और बड़ा बनोरत है जो भे और संकोच के कारण कहा नहीं जाता शी रामचंदर जी ने काहे भाई कहो तब प्रभु की आग्या पाकर भरजी सनेपूर्न सुन्दरवानी बुले चित्रकोट सुची थल तीरत बन खग मरिग सर सरी निर्जर गिरीगन प्रभु पद अंकित अमनी विशेशी आईशू होई ता आवादेगी अग्या हो तुची त्रकोट के पित्र स्थान तीत वन पशू पक्षी तलाब नदी जहरने और पर्तो के समो तुथा विशेश करके प्रभु आपके चरंचिनों से अंकित भूमी को देखाऊं अवसी अत्री आईसू सी धर हो तात बिगत भे कानन चर हो प्रभु परसाद बनु मंगल लाता पावन परम सुहावन बाता शीरगुनाथी बोले अवसी अत्री रिशी की आग्या को सिर्वर धरन करो उनसे पूछ कर विज्यसा कहीं वैसा करो पर निर्भे हो करके वन में विच्चरो भाई अत्री मुनी के परशाद से वन मंगलो का देने वाला पित परम पित्र और अत्यन सुन्द रहे रिशी नायकू जहां आईसू दे ही राखें तीरत जलो थलते ही सुनी प्रभु वचन भरत सुखी पावा मुनी पद कमल मुदित सिरुनावा और रिशियों के परमुख अत्री जी जहां आग्यादें वहें लाया हुआ तीरतों का जल स्थापित कर देना प्रभु के वचन सुन करके भरत जी ने सुख पाया और अनन्दी ठोकर के मुनी अत्री जी के चरन कमलों में सिर नवाया भरत राम समवादो सुनी सकल समंगल मूल सुर स्वार्थी सराहिं कुल बरसत सुर तरुखूल समास्त सुन्दर मंगलों का मूल भरत जी और शीर राम चंदर जी का समवाद सुन करके स्वार्थी देटा रगुकल जी की साराना करके कल्प रिख्ष के फूल वर्साने लगे धन्य भरत जै राम गुसाईं कहत देव हरसत बरियाईं मुनी मिथलेस सभासब काहू भरत बचन सुनी भ्यो उचाहू भरत जी धन्य है सामी राम जी की जै हूँ ऐसा कहते हुए देटा बल पूरक अत्याधी घर सित्यों ने लगे भरत जी के वचन सुन करके मुनी विशिष्टी मिध्रापती जनक जी और सभाईं सब किसी को बड़ा उच्छा अनंद हुआ भरत राम गुन ग्राम सनेहू पुल की प्रसंसत राव विदेहू सेवक स्वामी सभाई सुहावन नेमू पेमू अधिपावन पावन भरत जी और शीर राम चंदर जी के गुन समू की जठा प्रेम की विदेहराज जनक की पुल के धोकर के परशंचा कर रहे हैं सेवक और स्वामी दोनों का संदर सभाव हैं इनके नियम और प्रेम पित्र को भी अध्यंत पित्र करने वाले हैं मति अनसार सराहन लागे सचीव सभासद सब अंदागे सुनी सुनी ए राम भरत सम्वादो तो हो समाज हिया हर सु बिश्यादो मंत्री और सभासद सभी प्रेम मुगद हो करके अपनी अपनी बुद्धी के अंसार सराहना करने लगे शी राम चंदर जी और भरत जी का समाज सुन सुन कर दोनों समाजों के हिद्धों में हर्ष और विश्याद भरत जी के सिवा धर्म को देखकर हर्श और राम्यों के सम्भावना से विशाद दोनों हुए राम मातू दुखु सुखु सम जानी कहीं गुन राम परभोती जानी एक कहीं ही रगबीर बढ़ाई एक सराहत भरत भलाई शीर राम टंदर जी की मता कुशल्या जी ने दुख और सुक को समान जान करके शीर राम जी के गुन गैकर के दोसरी रानियों को धहरे बंदाया कोई शीर राम जी की बढ़ाई बढ़ाई बड़पन की चर्चा कर रहे हैं जो कि भरत जी के अच्छे पन की सराना करते ही अत्री के हूँ तब भरत सन सेल समी पसकूप राखवती रथ तो ए तेह पावन अमे अनूप तब अत्री जी ने भरत जी से कहा इस परवत के समी पी एक संदर कूँआ है इस पित्र अन्पम और अम्रत जैसे तीथ जल को उसी में स्थाबित कर दीजी भरत अत्री अनूजाचन पाई जल भाजन सब दिय चलाई सानुज आपो अत्री मुनी साधु सहित गे जहां कूपका गातु भरजी ने अत्री मुनी की आग्यापा करके जल के सब पात्र रवाना कर दिये और छोटे भाई शत्रुगन अत्री मुनी तखा अन्य सादू संतो सहीद आप वहांगे जहां वै अथा कुमा था पावन पाथ पुन्य थल राका परमोधित प्रेम अत्री अस भासा ताद अनादी सिद्ध थल एहूं लोपे हूं काल विजित नहीं एहूं और उस पित्र जल को उस पुन्य स्थल में रख दिया तब अत्री रिशी ने प्रेम से अनंदित हो करके ऐसा कहा है ताद ये अनादी सिद्ध स्थल है काल करम से ये लोप हो गया है इसलिए किसी को इसका पता नहीं था तब सेवक अनहन सरस थलू देखा कि नी सुजल हितकूप विशेशा विदीवा सभियू विस उपकारू सुगम अगम अति धर्म विचारू तब भरजी के सेखों ने उस जालियुक स्थान को देखा और उस सुन्दर तीर्थों के जल के लिए एक खास कुवा बना लिया देव योग से विश भर का उपकार हो गया धर्म का विचार जो अच्चंत अगम था वे इस कोप के प्रभाव से सुगम हो गया भरत कोप अब कहीं लोगा अतिपावन तीरत जन्जोगा निमज्जत मरानी होई ही भी मल करम मन बानी अब इसको लोग भरत कोप कहेंगे तीर्थों के जल के से योग सिज़ तो यह अच्चंत पित रहो गया इसे प्रेम पुरक नियम से शिरान करने पर प्रानी मन वचन और करम से निर्मल हो जाएंगे कहा तक कोप महिमा सकल अगे जहां रगु राओ अत्री सुनाओं रग वरही तीरत पुन्य परभाओं कोप की महिमा कहते हुए सब लोग वहां गे जहां शीर रगुनाजी थे शीर रगुनाजी को अत्री जिने उस तीरत का पुन्य प्रभाओं सुनाया कहत धरम इतिहास प्रिती भेव भरू निशी सो सुख बीती निट्य निभाईं भरत दो भाईं राम अत्री गुर आई सुख बाईं प्रेम पुरक धरम के इतिहास कहते हुए वे राज सुख से बीत गई और सुविरा हो गया भरत शत्रुगन दोनों भाई निट्य क्रिया पुरी करके शीर राम जी अत्री जी और गुरू शिष्ट की आज्यापा करके सहित समाज साज सवसादी चले राम बन अतन प्यादी कोमल चरन चलत बिन पन ही भई मृदो भूमी सकुची मन मन ही समाज साज सब सादे साज से शीर राम जी के बन में ब्रहमन अर्थात परड़क्षना करने के लिए पैदल ही चले कोमल चरन हैं और बिना जूते के चल रहे हैं ये देख करके प्रिथी मन ही मन सक्चा कर कोमल हो गई कोश कटंक कांकरी कुर काई कटूक कठोर को बस्तो दुराई मही मन्जूल मृदु मारग की ने बहुत समीर त्रिवद सुख्र ली ने कुश कांटे कांकरी द्रारें और कड़वी कठोर और बुरी वस्तो को चिबा करके प्रिथी ने सुंदर और कोमल मार कर दिये सुखो को साथ लिए सुकदायक शीतल मंद सुगंद हवा चलने लगी सुमन बरसी सुरघन करी छाही बिटप फूली भली तरन मृत ताही मृग बिलोकी खाग बोली सुबानी सेवी ही सकल राम प्रिय जानी राश्ते में देवताः फूल बरसा करके बादल च्छाया करके वरिक्ष फूल फल करके तरिन अपनी कुमलता से मरिक पशु देख करके और पक्षि संदर बाने बोल करके सभी भरत जी को शीर रामचंदर जी के प्यारे जान करके उनकी सेवा करने लगे